हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल shree ji academy में। आज की इस वीडियो में UP polytechnic 3rd semester mechanical engineering student के लिए thermal engineering, जो कि बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ज़्यादातर इसी सब्जेक्ट में बैक आती है, इसलिए इस क्वेश्चन इस सब्जेक्ट में आपको ज़्यादा ध्यान देना है। तो हम आपको इसमें कौन-कौन से मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये बताने वाले हैं। अगर आप भी एक मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को देखना ना भूलें, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको पूरी बुक में जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको बताने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कौन-कौन से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इसमें आपका आता है, derive the equation for work done and change in internal energy for thermal isothermal process and adiabatic process. इसमें आपसे क्या पूछा है, isothermal process, isothermal process and adiabatic process में work done and change in internal energy का आपका पूरा डेरिवेशन है वो आपसे इस क्वेश्चन के अंदर पूछा है। इसमें आपको बताना है कि आइसोथर्मल प्रोसेस में कौन सा वर्क डन है, उसका फॉर्मूला ड्राइव करना है and change in internal energy derive करनी है, और एडियाबैटिक प्रोसेस भी आपको इसमें डिफाइन करना है। तो आपके प्रोसेस ये दो ही नहीं हैं, आपके प्रोसेस काफ़ी सारे हैं, जो कि एक है प्रेशर कांस्टेंट जिसे आइसोबारिक प्रोसेस बोलते हैं, एक है टेम्परेचर कांस्टेंट जिसे आइसोथर्मल प्रोसेस बोलते हैं, एक है वॉल्यूम कांस्टेंट जिसको आइसोकोरिक प्रोसेस बोलते हैं, और एक ये है एडियाबैटिक प्रोसेस। इसमें आपकी जो एंट्रोपी रहती है वो आपकी कांस्टेंट रहती है। क्या रहती है? एंट्रोपी इसमें आपकी कांस्टेंट रहती है। और एक है पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस। तो इन सब प्रोसेस के आपको फॉर्मूले डिफाइन करने हैं, इसके ड्राइव करना है कि वर्क डन, सारे प्रोसेस के वर्क डन आप एक पेपर पे लिख लेंगे तो आपको याद रहेंगे कि हाँ ये ऐसे ऐसे है, तो आप पेपर में आसानी से लिख पाएंगे और इसे भूलेंगे भी नहीं। फिर आपका सेकंड क्वेश्चन आता है, state the first law of thermodynamics. Thermodynamics का आपको लॉ बताना है एंड इसका डायग्राम आपको ज़रूर बनाना है। बहुत लोग डायग्राम नहीं बनाते तो डायग्राम में आपके नंबर कट जाते हैं, भले से आप थ्योरी कितनी भी लिख दें, लेकिन अगर आप डायग्राम नहीं बनाएंगे तो उसमें नंबर आपको आधे ही मिलेंगे। तो आप डायग्राम बनाना ना भूलें। थर्मोडायनेमिक्स में अगर आपने डायग्राम नहीं बनाया तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे, तो आप डायग्राम बनाना ना भूलें। एक है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, एक है zeroth law of thermodynamics, second law of thermodynamics जिसके अंदर केल्विन प्लांक का स्टेटमेंट एंड क्लासियस का स्टेटमेंट है, वो आपको सब याद कर लेना है और इसके डायग्राम भी आपको देख के मतलब देख लेने हैं और फिर पेपर में जाके बनाने हैं।
फिर आपका थर्ड क्वेश्चन आता है write the steady flow energy equation and इसको ड्राइव करना है। स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन क्या होती है और आपका इसकी डेफिनेशन, इसको कैसे ड्राइव करते हैं, इसका पूरा डेरिवेशन है वो आपको इसमें डिफाइन करना है। तो इसमें आपको पूरा डेरिवेशन लिखना है। फिर आता है state the second law of thermodynamics according to Planck Kelvin statement and according to Clausius statement. Thermodynamics का सेकंड लॉ आपका ये आ गया, तो ये आपको डिफाइन करना है। फिर आता है आपका Carnot cycle derivation and numerical. Carnot cycle का आपको डेरिवेशन पूरा डिफाइन करना है, इसकी आपकी इफिशियंसी क्या होती है कार्नोट इंजन की, ये सब आपको लेना है। और diagram, PV diagram, TS diagram, ये सब आपको इसमें बनाना है। पूरी कार्नोट साइकिल इसमें आपको दिखानी है, तो तभी आपको इसमें 5 नंबर मिलेंगे। और अगर आपने डायग्राम नहीं बनाया तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे। और इसके जो भी न्यूमेरिकल हैं वो आप देख लीजिएगा, क्योंकि न्यूमेरिकल भी बहुत आते हैं थर्मोडायनेमिक्स में, तो आप इसके न्यूमेरिकल भी देख के जाइएगा। सिक्स्थ क्वेश्चन है, सिक्स्थ क्वेश्चन है Moeller diagram and basic definitions. जो आपका मोलर डायग्राम है वो आपको इसमें करना है एंड बेसिक डेफिनेशन, जितनी भी आपकी डेफिनेशंस हैं वो आपको इसमें करनी है। Boilers, Lancashire boiler and Babcock Wilcox boiler. हमारे सिलेबस में ओनली 2 बॉयलर हैं जो कि Babcock Wilcox boiler and web ये लंकाशायर बॉयलर। इसमें आपके जो डायग्राम हैं वो आपको इसमें भी ज़रूर बनाने हैं। जितने भी आपके थ्योरी में आपको जो भी लिखना है वो आप थ्योरी में लिखिएगा, लेकिन साइड में डायग्राम ज़रूर बनाइएगा। डायग्राम का बहुत बड़ा रोल होता है इसमें, तो आप डायग्राम बनाना ना भूलें। फिर है mounting and accessories of boiler. Boiler की माउंटिंग एंड एसेसरीज भी उसमें पूछ सकते हैं, तो आपको उसमें वो लिखना है। फिर क्वेश्चन आपका नाइन्थ आता है, Derive the efficiency of Otto cycle. Otto cycle की एफिशिएंसी क्या होती है, डीजल साइकिल की एफिशिएंसी क्या होती है, ये आपको इसमें इसका भी पूरा डेरिवेशन है। ऑटो साइकिल का भी आपका पीवी डायग्राम है और उसका ऑटो साइकिल, डीजल साइकिल, सबका आपका पीवीटीएस डायग्राम है, तो ये आपको डिफाइन करना है। डायग्राम बनाना ना भूलें। और इसमें आपको ऑटो साइकिल, डीजल साइकिल और क्ला ये कार्नोट साइकिल, ये सब आपको साइकिल देख के जानी है ताकि आप पेपर में आसानी से कर सकें। फिर आता है आपका eleventh question, application of compressed, compressed air. Compressed air क्या होता है, कंप्रेस्ड एयर की एप्लीकेशंस क्या होती हैं, ये आपको पूछ सकते हैं। और फिर रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर ये क्या होता है, तो ये आपको पूछ सकते हैं। जैसा कि ट्वेल्थ क्वेश्चंस में दे रखा है, construction and working single stage reciprocating compressor, ये आपसे कंप्रेसर भी पूछ सकते हैं। कंप्रेसर के टाइप्स कितने होते हैं, कौन-कौन से कंप्रेसर होते हैं, इनके बारे में पूछ सकते हैं। रोटेटरी कंप्रेसर पूछ सकते हैं, रोटेटरी compressor, reciprocating compressor, ये सब आपसे पूछ सकते हैं। और difference between rotatory and reciprocating compressor, reciprocating compressor and rotatory compressor में क्या डिफरेंस है, कौन कौन से अंतर हैं, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। फोर्टीन क्वेश्चन है of heat treatment, modus of heat treatment, इन सब के आपको डेफिनेशन देनी है। कंडक्शन क्या होता है, कन्वेक्शन क्या होता है, रेडिएशन क्या होता है, इन सब की आपको डेफिनेशन देनी है। छोटी-छोटी डेफिनेशन होती हैं, ये आपको लर्न करनी है और पेपर में जाके लिखनी है। Conduction, convection, radiation, heat treatment क्या होता है, ये सब आपको इसमें लिखना है। फिफ्टीन क्वेश्चन है working principle of four stroke and two stroke engine, आपको इसमें प्रिंसिपल लिखना है। वर्किंग प्रिंसिपल पूरा आपको इसमें डायग्राम सहित आपको टोटल इसके चार प्रोसेस होते हैं four stroke and two stroke के, ये सब आपको इसमें लिखना है। Four stroke and two stroke, ये सब आपको इसमें लिखना है। तो ये आपके रहे। फिर है numericals, brake power and indicated power. Sixteen number पे आता है आपका ब्रेक पावर क्या होती है, इंडिकेटेड पावर क्या होती है, फ्रिक्शनल पावर क्या होती है। तो इस सब में आपके NUMERICALS आपको देख के जाने हैं। NUMERICALS भी पूछ सकते हैं, तो आपको इसके फॉर्मूले वगैरह जितनी भी हैं वो आपको इसमें देख के जानी है। पावर कितने प्रकार की होती है, पावर क्या होता है, पावर तीन टाइप्स की होती हैं। कौन कौन सी, ब्रेक पावर एक होती है, brake power, indicated power and frictional power. तो ये आपसे इसमें पूछ सकते हैं और इसके NUMERICALS भी हैं, बहुत सारे हैं, तो आपको ये सब देख के जाने हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। ये आपके thermal engineering important questions हैं। अगर आपको इनका सॉल्यूशंस भी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पेस्ट करिए, हम आपको एक वीडियो और बनाएंगे जिसमें आपको इनके सॉल्यूशन भी बताएंगे। तो अगर आप भी इनके सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पेस्ट कीजिएगा, हम एक वीडियो इसकी बनाएंगे। आपको कोई भी इंफॉर्मेशन पूछनी हो तो कमेंट बॉक्स में पेस्ट करिएगा। THANKS FOR WATCHING this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो like, comment, subscribe and share कीजिएगा। THANKS FOR WATCHING this video.